जय हिंद दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. गाइस, कल 30 सितंबर से 67th का जो फॉर्म भरना फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है और आई होप आप सब भी इसके लिए एक्साइटेड होंगे। कल से स्टार्ट ये हो चुका है। साथ ही साथ हमने भी कमर कस लिया है। अब आपके लिए बिहार करंट अफेयर्स का, जी हाँ, बिहार करंट के सीरीज़ हमारा स्टार्ट होने जा रहा है, जो कि लास्ट सिक्स मंथ का, ठीक है, पूरे छः महीनों का करंट अफेयर्स आपको दिया जाएगा, जो कि इस अक्टूबर माह में, अक्टूबर के महीने में ये पूरा कंप्लीट करवा दिया जाएगा आपको। तो उम्मीद करता हूँ ये सीरीज़ आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। सड़सठवीं बच सड़सठवीं के लिए स्पेशल चल रहा है सीरीज़ और ये हमारा बिहार करंट का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने हो या नए हो कोई भी हो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। चलिए बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खाद्य पदार्थ, फल, सब्जी और मछली की क्वालिटी जांच के लिए किस जिले में carbide food and drug laboratory की व्यवस्था की जाएगी? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस, करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा देखिए पटना, ठीक है, पटना में इसकी स्थापना करी जाएगी, ठीक है। पटना के अगम कुआं में यह लेबोरेटरी की व्यवस्था की जा रही है। इसके लिए केंद्र से करीब 10 करोड़ की तीन मशीनें मंगवाई जा चुकी हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पंचायत चुनाव में जिला परिषद सदस्य पद के चुनाव के लिए कितने चुनाव चिन्ह निर्धारित किए गए हैं? देखिए इसके लिए जो है ना लगभग 20 चुनाव चिन्ह निर्धारित किए गए हैं। बी वाला हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, बिहार में किस जिले में बाढ़ प्रभावित इलाकों में कोविड नाइन्टीन टीका वाली नाव चलाई जा रही है? देखिए ये जो कोविड नाइन्टीन टीका वाली जो नाव है ना, ये मुजफ्फरपुर में चलाई जा रही है। यहाँ पे आप लोग पिक्चर देख सकते हैं, पिक्चर में साफ साफ ये नाव दिख रही है और ये स्पेशली ये टीका वाली नाव मुजफ्फरपुर जिले में चलाई जा रही है, ठीक है, ताकि जब अभी बाढ़ वाला जो स्थिति बना था तो उस बाढ़ वाले स्थिति में भी जो कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियान जो है वो रुके नहीं, वो सुचारू रूप से चलता रहे, इसी के लिए प्रशासन के द्वारा ये कदम उठाया गया था, जो कि काफ़ी सराहनीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले यहाँ पे ये सारा मैपिंग है, आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा ये मुजफ्फरपुर एरिया है, यहीं पे ये नाव से जो है टीकाकरण का अभियान चलाया जा रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, हाल ही में आई स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार राज्य में कोविशील्ड वैक्सीन बर्बाद करने में कौन सा जिला टॉप पर है? क्वेश्चन पहले ध्यान से समझिए। कोविशील्ड वैक्सीन बर्बाद करने में, है ना, हाल ही में आई स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार कोविशील्ड वैक्सीन बर्बाद करने में कौन सा जिला टॉप पे है? देखिए तो वो जिला जो है ना मुजफ्फरपुर है। यहाँ पे आप सारे आंकड़े देख सकते हैं, कोविशील्ड की बर्बादी के आंकड़े, ठीक है। मुजफ्फरपुर यहाँ पे है सत्ताईस हज़ार दो सौ अड़सठ डोजेज यहाँ पे बर्बाद किए गए हैं मुजफ्फरपुर में कोविशील्ड के। गया में तेईस हज़ार तिरपन, अररिया में इक्कीस हज़ार छः सौ इक्यावन, पूर्णिया अट्ठारह हज़ार पाँच सौ इक्कीस, पटना अठारह हज़ार दो सौ अड़तीस, कटिहार पंद्रह हज़ार दो सौ साठ। और अगर न्यूनतम की बात करें, देखिए सबसे ज़्यादा तो मुजफ्फरपुर है, न्यूनतम देखिए बांका है बिहार से 25। ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में आई स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य कोवैक्सीन बर्बाद करने में टॉप पे है? कौन सा जिला, I am sorry मैंने राज्य बोल दिया, कौन सा जिला टॉप पे है? वहां हमने कोविशील्ड पढ़ा, यहाँ पे कोवैक्सीन की बात हो रही है, ठीक है, ध्यान रखिए, नाम ध्यान रखना है। कोविशील्ड में मुजफ्फरपुर है और कोवैक्सीन में देखिए पटना टॉप पे है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पटना देख लीजिए पंद्रह हज़ार सत्रह डोजेज इसने बर्बाद किए हैं पटना में, गया में तेरह हज़ार सैंतालीस, पूर्वी चंपारण तीन हज़ार दो सौ बयालीस, पूर्णिया तीन हज़ार दो सौ उन्नीस और सबसे अगर लीस्ट की बात की जाए तो बांका तीन डोज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, हाल ही में पटना इस क्षेत्र में कौन से ज्वेलर्स को मैन ऑफ प्लेटिनम अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो ये जो सम्मानित किया गया है, देखिए ये रत्नालय ज्वेलर्स को जो है ना पटना इस क्षेत्र में, ठीक है, man of the jewellers, man of platinum award से सम्मानित किया गया है रत्नालय ज्वेलर्स को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राज्य में ग्रीष्म ऋतु कब से कब तक रहती है? मार्च से जून तक, मार्च से मध्य जून तक, मार्च मध्य मार्च से मध्य अप्रैल तक, मार्च से जुलाई तक। देखिए इसका करेक्ट जो आंसर हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा मार्च से मध्य जून तक, जो ग्रीष्म ऋतु की बात हो रही है, यानी कि गर्मी की ऋतु, ठीक है। तो ये जो है देखिए कब से रहता है, मार्च से मध्य जून तक बेसिकली, उसके बाद तो फिर मानसून स्टार्ट हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, नानक कुंड कौन से जिले में स्थित है? देखिए नानक कुंड जो है ना, नानक कुंड है मुंगेर जिले में, ध्यान रखिए इस बात का, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ये इस बार आ सकता है, वीवीआई करके इसको नोट कर लीजिए। नानक कुंड किस जिले में है? मुंगेर में, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाहियान किस राजा के शासनकाल में भारत आया था? देखिए फाहियान जो है ना, ये तो हिस्ट्री के रिलेटेड क्वेश्चन है, आप लोगों को आई होप ये पता होना चाहिए। तो फाहियान जो है चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम में कहाँ आया था? भारत आया था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसान किसान सभा की स्थापना किसके अध्यक्षता में हुई थी? देखिए किसान सभा की जो स्थापना है ये हुई थी स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में। देखिए गाइस, करंट अफेयर्स के साथ साथ मैंने कुछ Bihar special जो जीके है वो भी इंक्लूड किया है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा इससे हेल्प होगा। कमेंट करके आप लोग हमारी इस इनिशिएटिव को ज़रूर से ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा हमारा इनिशिएटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, भारत में होम रूल होम रूल आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? देखिए इंडिया में होम रूल आंदोलन जो है ये 1916 में एनी बेसेंट के द्वारा स्टार्ट करा गया था, ठीक है।
ध्यान रखिए इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस जिले के चार विधानसभा क्षेत्र में पैंसठ करोड़ की लागत से हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाया जाएगा? देखिए, ये बनाया जाने वाला है बक्सर जिले में। बक्सर जिले के चार विधानसभा क्षेत्र में पैंसठ करोड़ के लागत से हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप पिक्चर्स में देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा हाल ही में बिहार का कौन सा जिला सौ फीसदी यानी हंड्रेड परसेंट बैंकिंग वाला पहला जिला बन गया है? देखिए, हंड्रेड परसेंट बैंकिंग वाला जो पहला जिला बना है वो है जहानाबाद। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको ध्यान में रखना है। ठीक है, ये हंड्रेड परसेंट बैंकिंग वाला जिला बन गया है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आने के भरपूर चांसेस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। हाल ही में भागलपुर जिला के किस व्यक्ति ने साइकिल चलाते हुए रोप स्किपिंग करने में इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में नाम दर्ज करवाया है? फिर से क्वेश्चन समझिए, साइकिल चलाते हुए रोप स्किपिंग करने में, मतलब वो साइकिल चला रहा है और साथ ही साथ रस्सियां भी कूद रहा है। ठीक है, ये साइकिल जा रही है, वो कूदता हुआ मतलब ये भी जा रहा है। तो ये ऐसा कारनामा करने वाले बने हैं मोहित कुमार जी। ध्यान रखिए, यहाँ पे ये पिक्चर है, देखिए यहाँ पे इनके हाथ में ये रस्सी है। ठीक है, तो ये स्किपिंग भी कर रहे हैं और साइकिल भी चला रहे हैं, दोनों हैंडल को इन्होंने छोड़ रखा है, यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं। ठीक है, तो ये जो है देखिए आदमपुर भागलपुर के मोहित कुमार ने 30 सेकंड में 30 बार रोप स्किपिंग, स्किपिंग कर इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स 2022 में अपना नाम दर्ज करवाया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, मतलब यहाँ पे तो नंबर मैंने दिया ही नहीं है। हाल ही में केंद्र की ओर से बिहार को कोरोना पैकेज के रूप में कितने रुपए की राशि मिलने वाली है? तो ये जो है ना देखिए 800 करोड़ रुपए की पैकेज की राशि मिल गई है। ये पैकेज किसी राशि से फील्ड अस्पताल बनाने सहित अस्पताल में 10,000 लीटर ऑक्सीजन स्टोरेज की क्षमता भी विकसित करने की योजना है यहाँ पे सरकार, राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों की। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हाल ही में आई कृषि विभाग रिपोर्ट के अनुसार राज्य के कितने परसेंट किसानों तक अनुदानित बीज नहीं पहुंचाया गया है? तो ये जो नंबर है यह है देखिए 15% किसानों तक ये अनुदानित बीज जो है अभी तक नहीं पहुंचाया गया है। ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, हाल ही में आने वाला पुस्तक ऑपरेशन खुड खुकड़ी के लेखक कौन है? हाल ही में आने वाली पुस्तक ऑपरेशन खुकड़ी के लेखक कौन है? करेक्ट जो इसका आंसर हो जाएगा देखिए राजपाल पूनिया और दामिनी पूनिया दोनों संयुक्त रूप से मिलकर इन्होंने ये किताबें लिखी हैं। इस पुस्तक को बिहार झारखंड सब एरिया के general officer commanding manager general Rajpal Punia और उनकी बेटी दामिनी पूनिया ने मिलकर संयुक्त रूप से लिखा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बिहार में अपराध खत्म करने के लिए ऑपरेशन ब्लैक पैंथर किस जिले में चलाया गया था? देखिए ऑपरेशन ब्लैक पैंथर जो है ना ये चलाया गया था कहाँ? तो पूर्वी चंपारण वाले जिले में। किस लिए? तो अपराध खत्म करने के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट है ब्लैक पैंथर ये वाला जो ऑपरेशन है ये बहुत बार न्यूज़ में भी रहा है, तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा, पश्चिमी चंपारण में ये चलाया गया था। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में भागलपुर सांप्रदायिक संघर्ष दंगा जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में पैनल का गठन किया गया था? तो इस पैनल का जो गठन किया गया था ये किया गया था justice N Singh, N N Singh के अध्यक्षता में। ध्यान रखिएगा इस बात को, जस्टिस एन एन सिंह की अध्यक्षता में इस पैनल का गठन किया गया था। ठीक है, भागलपुर का जो सांप्रदायिक दंगा हुआ था उन्नीस सौ नवासी में, इसके जांच के लिए एन एन सिंह के अध्यक्षता में पैनल गठन हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बिहार जीके से, बिहार के ऑपरेशन टास्क फोर्स का क्या उद्देश्य था? देखिए बिहार का जो ऑपरेशन टास्क फोर्स था इसके उद्देश्य की बात करें तो इनका उद्देश्य था नक्सलियों का अंत करना। बी हमारा बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है बिहार के जहानाबाद जेल में नरसंहार कब हुआ था? देखिए बिहार के जहानाबाद जेल में जो नरसंहार हुआ था ना, ये नवंबर 2005 में हुआ था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। अभी जैसा मैंने बताया कि करंट अफेयर्स के साथ साथ हम लोग बीच बीच में बिहार जीके भी इंक्लूड करते हैं, तो जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के जमींदारों ने कौन सी सेना बनाई थी? तो बिहार के जमींदारों ने देखिए जो सेना बनाई थी उसका नाम था कुंवर सेना, बहम, ब्रह्म ऋषि सेना और रणवीर सेना, यानी कि ऑल ऑफ these, उपयुक्त तीनों सेनाओं का बिहार में सृजन किया गया था। डी हमारा सही हो जाएगा। चलिए तो गाइज उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। Till then take care, bye bye. And video कैसा लगा कमेंट करके शेयर करके जरूर बताइए। बस हमें आपसे लाइक एंड शेयर चाहिए और शेयर प्लीज़ आप लोग कर दिया कीजिए, पैसे आपके लगने वाले हैं नहीं, उल्टा हमें थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा। Best of luck.